नमस्कार मित्रो मैं डॉक्टर आशीश आप लोगों का अपने यूटूब चैनल में श्वागत करता हूँ आज फिर आपके सम्मुक एक नई बिमारी और उसके होमियोपैति कुपचार को लेकर आप लोगों के सम्मुक परस्तुत हूँ तो मित्रो आज हम बात करेंगे मस्सों के बारे में ये मस्से सरीर पर कहीं भी हो सकते हैं चेहरे पर, गर्दन पर, हातों पर, पैरों पर, सरीर पर ये कहीं भी हो सकते हैं और कोई बड़े-बड़े मस्य हो जाते हैं, नुकीले मस्य हो जाते हैं कोई मस्य काले रंग के होते हैं, कोई मस्य लाल रंग के भी हो सकते हैं तो इन मश्चों से छुटका रपाने के लिए हम आज आपको जानगारी देंगे क्योंकि ये मश्चे आपकी सुन्दरता में आपकी सारीरिक सुन्दरता में ये बादा पहुँचाते हैं और ये कुरूब लगते हैं सरीर पर इसलिए मैं आपको मश्चो की आज होमियोपेथिक मेडिशन के बारे में बताऊंगा तो मित्रो ये मश्चो के लिए होमियोपेथिक मेडिशन है थूजा थूजा 30 ये होमियोपेथिक मेडिशन मश्चो के लिए बहुती एफेक्टिव मेडिशन मनी जाती है इसका प्रियोग हम चार-चार भून शुबह, दोपए, रुशाम ले तो बहुत ही अच्छे इसका रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे लगवग 15-30 दिन के बीच में जैसे भी मस्ची हों आपके चैरे पर हों गर्दन पर हो या स्रीर पर कहीं भी हों कैशे भी मस्ची हों 30 दिन के अंदर ये आपके मस्चों को बिल्कुल समाप्त कर देगी बहुत ही अच्छी मेडिशन है थोजा ठर्टी के नाम से ये आपको कहीं शे भी मिल जाएगी मस्ची शुरीर पर कहीं भी हों कैशे भी हों ये मस्व को बिल्कु खत्म करती है और लगबग 10 से और 30 दिन के बीच में ये आपके सारे मस्व को खत्म करते ही उसके साथ साथ ही अगर आपके पैरों के तल्वों में डील हो गई हैं और ये बहुत दर्द करती हैं उन डीलों में भी ये थूजा 30 बहुत ही फैक्टिव मेड उसमें भी आप इसको चार चार बून सुबह दो पर शाम ले सकते हैं और आपको बहुत यह अची रिजल्ट मिलेंगे दस से पंदरा दिन के बीच में आपकी डीलें आपके जो गट्टे भी बूलते हैं गट्टे समाप्त हो जाएंगे और आपको बहुत यह अतलाब होगा तो मित्रो आज हमने आपको जानकारी दी मश्चे और उसकी होमेपैथिक दवा के बारे में तो आगे फिर आपके बीच में किसी अन्य रोग को लेकर और उसकी होमेपैथिक ओसली को लेकर फिर से आज ही रोंगे आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और नोटिफिकेशन का भी बटन दबाएं ताकि हमारी आने वाले लेटेस्ट वीडियो आपको मिलती रहे बहुत बहुत धिन्यवाद